कि हैं बाहु बली नेता मुक्तार अंसारी की मौत पिछले कुछ दिनों पहले हार्ड अटैक से हो गई लेकिन डिल्य पुलीस की इस्पेसल सेल के डारी के पंडों को अगर पलटते हैं तो पाते हैं कि मुक्तार अंसारी को मारने की योजना बहुत पहले भी प्रची गई थी और अगर कुछ हमारे सुत्र के अगर माने तो जिस रह से साल 2015 के बारे में जिकर आता है कि साल 2015 में उनकी मुक्तार अंसारी को मानने की एक साजिस्त्रशे गई थी राजहनी दिल्ली में! जब रास्त के धवरान में उसे लाये गया था ! इसी दौरान पे यहां पर मुक्तार अंसारी पर आत्माहाद्री हमला करने की तरशा की गया थी और इसके लिए छे करो रूपे की सुपाड़ी कुछ ऐसे आरूपियों को दिया गया था, जिसका वास्ता देली से नहीं था, या उत्रप्रदेश से नहीं था, बलकि बिहार से था, बिहार के एक माववादी अपराधी का जाते थे, उस वक्त में उसे सुपाड़ी दिया गय और सुपाड़ी दौर्वे 50 लाग रुपय की जो एक एडवांस रखम है वो दी गई थी, और इस हत्याकान को अंजाम देने के लिए भरत सक्सेना के द्वारा सचीदानंद उर्फ लंबू शर्मार को चुना गया था, जो एक बहुत ही सार्प सूटर माना जाता है, और उस इसे साथ में बाठ करके बाद चीत की गई थी, लेकिन सचीदानंद उर्फ लंबू शर्मा इस हत्याकान को अंजाम देता, उस से पहले ही इस मामले की जानकारी दिली पुलिस को लगी, उसके बाद इस पि cái संसल की टीम ने इस हत्याकान को अंजाम देने वाले आप राधि थी लेकिन एकतर से कहा जा सकता है इस पिसल सेल की टीम अगर उस वक्त में इस फूरे ओपरेशन को बेहतर तरीके संजाम नहीं देती तो हो सकता था कि साल 2015 में ही मुक्तार अंसारी की हत्या राजधानी दिल्ली में हो जाती शंकर आनद निव्जेटिन दिल्ली